नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Medical Jankari 2.0 यूट्यूब चैनल में। आज के इस VIDEO में आपको 10 MEDICINE की जानकारी एक ही साथ देने वाला हूं। तो आपको इस VIDEO में मैं आ, मतलब पूरी डिटेल्स में जानकारी नहीं दूंगा। MEDICINE में जो सॉल्ट यूज़ किए गए हैं उनके यूजेस पे आपको समझा दूंगा कि यार ये इस कंडीशन में यूज़ किया जाता है, तो आपको ईजिली समझ में आ जाएगा कि इसके यूज़ क्या हो सकते हैं। तो शुरू करते हैं VIDEO को। पहली MEDICINE हमने ली है इसमें dolo 650। काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर नेम है, काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हुआ है कोविड के समय से, तो काफ़ी लोग इसको जानते भी होंगे। लेकिन आपको इंग्रेडिएंट्स इसके बारे में पता होगा तो इसमें आपको मिलता है पैरासीटामोल। पैरासीटामोल आपको नॉर्मल से दवाइयों में भी देखने को मिल जाता है, जो पैरासीटामोल के नाम से मिल जाता है, जैसे कालपोल हो गया आपका, और भी कई सारे आती हैं MEDICINE. लेकिन डोलो हाईलाइट काफ़ी ज़्यादा हुआ कोविड के समय से। कई सारे पेशेंट हमारे पास ये भी आते हैं कि पैरासीटामोल दे दीजिएगा सर दर्द के लिए, दूसरी MEDICINE दे दीजिएगा। अब उनको पर्टिकुलर यूज़ ही नहीं पता है कि इसका यूज़ एक्चुअल में किन किन कंडीशनों में किया जाता है, तो इसलिए ये दवाइयों की जानकारी होना आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये बेसिकली एक एंटीपायरेटिक होता है या एनाल्जेसिक होता है। बुखार में, सर दर्द, बदन दर्द सब में ये लगभग चल जाता है। दूसरा MEDICINE आता है आपका जीरोडोल स्पास। जीरोडोल स्पास यानी स्पास का आप अगर थोड़ा बहुत समझते होंगे तो स्पास का मतलब है कि भैया पेट के इन्फेक्शन के लिए। इसमें आपको दो इंग्रेडिएंट्स मिलते हैं, aceclofenac and drotaverine. Aceclofenac non steroidal anti histamine, anti allergic and prostaglandin को रोकने में मदद करता है। एंटी हिस्टामाइन ये बेसिकली नहीं होता है, और ये एंटी इंफ्लेमेटरी एनाल्जेसिक होते हैं, दर्द को राहत देने में मदद करता है। एंड ड्रोटावेरिन क्या होता है, एंटी स्पास्मोडिक होता है, जो आपकी पेट में मरोड़े, चुभन, अचानक से दर्द उठना या यूरिन में जलन होना, गॉल ब्लैडर का दर्द में आराम देने में मदद करता है और बहुत ही अच्छे से ये कारगर साबित भी देखने को मिल जाता है। डिटेल्स VIDEO जो भी होगी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगी सारी दवाइयों की। तीसरा MEDICINE हमने लिया इसमें meftal spas. Meftal spas भी काफ़ी ज़्यादा फेमस MEDICINE है। इसमें आपको मिल जाता है mefenamic acid and dicyclomine. Mefenamic acid क्या है, non steroidal anti inflammatory drugs होता है, यानी दर्द को रोकने में यह मदद करता है। दूसरा क्या है इसमें डाइसाइक्लोमाइन, जो कि एक आईबीएस की कंडीशन में यूज़ किया जाता है और ये एक क्या होता है कि गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल प्रॉब्लम को दूर करने में मदद करता है। ये एक बेसिकली एंटी कॉलिजेनिक कॉलिनजेसिक एंटी कॉलिनजेसिक यानी कोलिन के दर्द में पेट के मसल्स को राहत देने में डाइक्लोस डाइसाइक्लोमाइन जो होता है वो यूज़ किया जाता है। नॉर्मली बात करें पेट दर्द होना, महिलाओं में पेट पीरियड्स पेन होना, मसल्स रिस्ट्रेनिंग कंडीशन में यूज़ किया जाता है। जैसे मैंने बताया है, डिटेल्स VIDEO लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।
Next meftal forte, meftal spas, meftal forte दोनों ही दवाइयाँ अलग अलग है, क्योंकि जो इसमें मेफेनिमिक एसिड मिलता है वो डबल में मिलता है, यानी 500 सौ एम जी में होता है और मेफ्टाल स्पास में ढाई सौ एम जी में। और इंग्रेडिएंट्स होते हैं दोनों में डिफरेंस है। डाइसाइक्लोमिन इसमें देखने को मिलता है मेफ्टाल स्पास में एंड meftal forte में पीसीएम जो होता है 325 की एम जी में देखने को मिल जाता है। अब मेफेनेमिक एसिड के बारे में मैंने आपको बताया है, ये एक एंटी इन्फ्लेमेटरी ड्रग्स होता है, नॉन स्टेरॉइडल ड्रग्स होता है, तो दर्द को राहत देने में मदद करता है। एंड पीसीएम एंटीपायरेटिक एनाल्जेसिक के रूप में यूज़ किया जाता है। हर प्रकार की कंडीशनों में पैरासीटामोल जो होती है दवाइयाँ कहीं ना कहीं ऐड होती ही होती है। नेक्स्ट MEDICINE ली हमने स्पासमोनिल। स्पासमोनिल भी काफ़ी ज़्यादा फेमस MEDICINE है, लेकिन ये एक जेनरिक MEDICINE है जो सिप्ला फार्मा की तरफ से देखने को मिल जाता है। इसमें आपको मिल जाता है डाइसाइक्लोमिन एंड पीसीएम। इसमें अब आपको वही दो, दो, दोस्तों देखने को मिलता है, जैसे डाइसाइक्लोमिन मैंने बताया है एंटी कोलानजेसिक होता है जो मसल्स को राहत देने में मदद करता है, ऐंठन मरोड़े को दूर करने में मदद करता है। एंड पीसीएम आपकी एंटीपायरेटिक होता है जो दर्द में बुखार में राहत देने में मदद करेगा। नेक्स्ट MEDICINE ली हमने लोमोफेन टैबलेट्स। लोमोफेन में बेसिकली इंग्रेडिएंट्स होता है लोफिरामाइड। ये एक इनडायरेक्टली आपके डायरिया के लिए यूज़ किया जाता है, लेकिन ये शॉर्ट टर्म के लिए यूज़ होता है। जब किसी पेशेंट के बहुत ज़्यादा दस्त हो रहे हैं, मतलब इतने खतरनाक हो रहे हैं कि दवाई से कंट्रोल नहीं हो पा रहे हैं किसी भी दवाई से, तो लोफिरामाइड MEDICINE का यूज़ किया जाता है, जिसको कहते हैं हम रेनी दस्त होना, यानी बारिश हो रही भैया दस्तों की, तो उस कंडीशन में लोफिरामाइड को यूज़ किया जाता है दस्त के लिए, डिसेंट्री के लिए, आई बी एस की प्रॉब्लम है। लेकिन ये शॉर्ट टर्म होता है, जिसे दो तीन दिन तक कंटिन्यू यूज़ कर सकते हो, उसके बाद आप यूज़ नहीं करना चाहिए। नेक्स्ट MEDICINE आती है आपको इंट्राक्यूनाल। इंट्राक्यूनाल में बेसिकली इंग्रेडिएंट्स होता है क्यूनिक्योडोलॉर। बेसिकली ये भी एक एंटी डायरियल कंडीशन में यूज़ किया जाता है, लेकिन इसमें गुण अन्य सा होते हैं, एंटी एम्बोटिक होते हैं, एंटी बैक्टीरियल होते हैं, एंटी फंगल होते हैं, एंटी प्रोटोजोअल होता है, एंटी डायरियल होते हैं, मतलब पेट में होने वाले इन्फेक्शन को दूर करने में इसका यूज़ किया जाता है। लेकिन कॉमन से लोग इसको यूज़ करते हैं आपके पेट के दर्द के लिए या दस्त के लिए इसका यूज़ करते हैं, आईबीएस की दिक्कत के लिए। और कई देशों में तो इंट्राक्यूनाल जो होता है वो बैन भी है। नेक्स्ट MEDICINE आती है आपकी मेट्रोजिल। मेट्रोजिल में बेसिकली क्या होता है, मेट्रोनिडाजोल 200 mg and 400 mg की क्वांटिटी में मिल जाता है। ये भी डिसेंट्री एंड डायरिया के लिए यूज होता है। पैरासाइट इसमें गुण पाए जाते हैं। साथ ही साथ एसटीडी कंडीशन में यूज़ किया जाता है। ये आपकी किसी तरह के किसी इन्फेक्शन के लिए, घाव घाव को बनने में, आंतों का इन्फेक्शन, पेट का इन्फेक्शन, तो इन प्रकार की कंडीशन में मेट्रोजिल का भी यूज़ किया जा सकता है। नेक्स्ट MEDICINE आती है नाइसी प्लस। नाइसी प्लस में बेसिकली निमोसलाइड एंड पैरासीटामोल होता है। Nimesulide non steroidal anti inflammatory drugs होता है। दर्द को, बुखार को, पेन को जलन को रोकने में मदद करता है। ये कहीं तो कई लोग बार कहते हैं यार कि बुखार तो आ ही रहा है लेकिन बॉडी को टूट करके आ रहा है, तो उसमें निमोसलाइड काफ़ी अच्छे से कार्य करता है। साथ में इसमें पीसीएम होता है जो कि एक एंटीपायरेटिक होता है। नेक्स्ट MEDICINE आती है आपका बायोजोविड या कहीं तो सिप्जिन डी, अलग अलग दवाई है दोनों, जिसमें आपको इंग्रेडिएंट्स मिलता है diclofenac and serrapeptase. Diclofenac analgesic anti inflammatory use किया जाता है, दर्द को बुखार को रोकने में मदद करता है। एंड सेरापेटाटस एक प्रकार का एंजाइम होता है जो इन्फ्लेमेशन को कम करता है या कहें तो एक्स्ट्रा प्रोटीन को रोकता है जो स्वेलिंग की जगह पर ना जाए। तो सेरापेटाटस बेसिकली कॉमन भाषा में कहें तो सूजन को रोकने के लिए इसका यूज़ किया जाता है। तो गाइज ये थे कोई 10 MEDICINE, इनका डिटेल्स VIDEO मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको प्रोवाइड करवा रखा है, ज़रूर जाकर देखिए अगर आप इनके बारे में पूरी तरीके से समझना चाहते हैं। VIDEO अच्छा लगा तो लाइक जरूर करें, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। मिलता है अपने नेक्स्ट VIDEO के साथ। Okay bye, tata and thank you for watching.